आज हम बात करने वाले हैं ABS braking system के बारे में। दोस्तों, अधिकतर फोर व्हीलर्स या फिर टू व्हीलर्स जो कि आजकल बनाई जा रही है, सभी में आपको ABS braking system देखने को मिलता होगा। दोस्तों, आखिर यह ABS braking system इतना इंपॉर्टेंट क्यों है, तो इसलिए हमने अपने वीडियो को आज चार भाग में डिवाइड किया है। सबसे पहले हम इसके Meaning को समझेंगे, उसके बाद उसके नेसेसिटी को समझेंगे, यानी कि उसकी क्या जरूरत है, बाद उसके Construction और साथ ही साथ उसके वर्किंग को भी देखने वाले हैं। चलिए बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम ABS के Meaning की। दोस्तों, ABS यानी कि एंटी लॉकिंग ब्रेकिंग सिस्टम, जैसा कि आपके स्क्रीन पर आपको दिख पा रहा होगा, एंटी लॉकिंग नाम से ही जैसा कि स्पष्ट है, यह आपके व्हील को ABS सिस्टम जो है, यह आपके कार हो या फिर बाइक हो, आपके व्हील को लॉक होने से बचाता है। अगर आपका व्हील एक बार लॉक हो गया तो उस कंडीशन में क्या होगा, इसे भी हम वीडियो के रूप में देखेंगे, एनिमेशन के रूप में देखेंगे, आपको पूरा क्लियर हो जाएगा, आपको पूरा समझ में आ जाएगा कि आखिर ये ABS braking system किस तरह से काम करता है। दोस्तों, आप अभी समझिए कि यह ABS सिस्टम का मतलब क्या है। इसका मतलब होता है anti locking braking system. बात करेंगे ABS के नेसेसिटी के बारे में। ABS की हमें जरूरत क्यों पड़ी फोर व्हीलर्स या फिर टू व्हीलर्स में। दोस्तों देखिए, एक नॉर्मल कार का आप एग्जांपल ले लीजिए, जैसा कि आपके स्क्रीन पर चल पा रहा होगा, आप देख पा रहे होंगे। एक नॉर्मल कार में जैसे ही आप इमरजेंसी में ब्रेक अप्लाई करते थे तो आपका व्हील जो है इमीडिएट लॉक हो जाता था। व्हील लॉक हो जाने के बाद क्या होता था कि आपका जो फोर व्हीलर है या फिर टू व्हीलर है वो रोड पर स्कीड कर जाता था। और स्कीड करने से क्या होता था, आप स्टीयरिंग पे भी अपना कंट्रोल खो बैठते थे, आप इधर उधर उसको कंट्रोल नहीं कर पाएंगे फिर अपनी गाड़ी को, और एक्सीडेंट का जो खतरा है वो बहुत ही ज़्यादा रहता था बिना ABS सिस्टम वाली गाड़ी में। जैसा कि आप देखिए स्क्रीन पर व्हील कैसे स्कीड कर रहा है, तो इसमें पुअर हैंडलिंग की समस्या जो है वो रहती थी। अब देखिए ABS सिस्टम की जो भी गाड़ी होती है, जैसा कि आपकी स्क्रीन पर आप देख पा रहा होगा, इसमें एंटी लॉक सिस्टम लगा हुआ रहता है, इसमें sensors लगे हुए रहते हैं, जो कि sensors ecu मतलब कि electronic control unit को बताते हैं कि अब इसमें ब्रेक अप्लाई किया जा रहा है। तो यह ecu फिर आगे इसका पूरा वर्किंग हम देखने वाले हैं। इमरजेंसी में जैसे ही आप ब्रेक अप्लाई करते थे, व्हील आपका इमीडिएट लॉक नहीं होता था। व्हील देखिए लॉक हुआ छूटा, लॉक हुआ छूटा, ये कंडीशन आपका चलते रहता था, जिससे कि आपका गाड़ी जो है वो रोड पे स्पीड नहीं करता था। हैंडलिंग उसका स्टीयरिंग सिस्टम पे भी आपका कमांड रहता था, आप आराम से उसको स्टीयरिंग को भी कंट्रोल कर सकते थे। एक वीडियो के माध्यम से आप देखिए, ज़्यादा समझ पाएंगे आप।
आपके स्क्रीन पर विदाउट ABS सिस्टम वाली गाड़ी आप देख पा रहे होंगे। इसमें इमरजेंसी में जैसे ही ब्रेक अप्लाई किया जाता है, इसका व्हील जो है लॉक हो जाता है। व्हील लॉक हो जाने से यह गाड़ी जो है रोड पर स्कीड करने लगता है। इसका व्हील जो है पूरी तरीके से लॉक हो चुका है और इसके स्टीयरिंग सिस्टम पर भी आपका कोई कंट्रोल नहीं रहता है। गाड़ी में एक्सीडेंट का खतरा जो काफ़ी ज़्यादा रहता है। लेकिन देखिए यहाँ पर ABS सिस्टम वाली गाड़ी है, इसमें जैसे ही आप इमरजेंसी में ब्रेक अप्लाई करते हैं, इसका जो व्हील है वो इमीडिएट लॉक नहीं होता है। देखिए व्हील लॉक हो रहा है, छूट रहा है, लॉक हो रहा है, छूट रहा है। इससे क्या होता है कि रोड पर यह स्कीड नहीं करेगा और इसके स्टीयरिंग सिस्टम पर भी आप कंट्रोल कर सकते हैं। एक लाइव एग्जांपल देखिए, विदाउट ABS सिस्टम वाली बाइक है, बारिश के दिनों में बिना ABS सिस्टम वाली बाइक लेकर या फिर कार लेकर चलना काफ़ी ज़्यादा खतरनाक होता है, क्योंकि आप जैसे ही इमरजेंसी में ब्रेक अप्लाई करते हैं तो स्किडिंग का काफ़ी ज़्यादा खतरा बना हुआ रहता है। देखिए आगे एक पल्सर बाइक लेके चल रहे हैं और उन्होंने अचानक ब्रेक मारा और उनका गाड़ी जो है वो पूरी तरीके से स्लिप कर चुका है। उनका जो पल्सर बाइक था वो बिना ABS सिस्टम वाला बाइक था। वो तो गनीमत रही कि ज़्यादा कुछ चोट नहीं लगी। तो ABS सिस्टम इसलिए काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी हो चुका है आजकल, और आजकल जितने भी फोर व्हीलर्स या फिर टू व्हीलर्स आ रहे हैं उसमें ABS सिस्टम का उपयोग ज़्यादा से ज़्यादा किया जा रहा है।
अभी हमने आपको दो दो एग्जाम्पल की मदद से ABS सिस्टम के बारे में दिखाया। आखिर यह ABS सिस्टम इतना ज़रूरी क्यों है कोई भी फोर व्हीलर या फिर टू व्हीलर्स के लिए। तो उम्मीद है आप इसकी नेसेसिटी को समझ गए होंगे। अब जल्दी से इसके Construction और वर्किंग को देख लेते हैं।
अब हम ABS का Construction को देख लेते हैं। इसमें चारों व्हील पर एक व्हील स्पीड सेंसर, जो कि आपको यहाँ पर रेड, देखिए रेड कलर में दिख पा रहा होगा, व्हील स्पीड सेंसर चारों व्हील के साथ लगा दिया जाता है। और यह चारों व्हील का व्हील स्पीड जो सेंसर है वो ECU के साथ यानी कि electronic control unit के साथ कनेक्ट कर दिया जाता है। यहाँ पर आपको ECM दिख रहा होगा, कंफ्यूज मत होइएगा, ECM यानी कि इलेक्ट्रॉनिक कंट्रोल मॉनिटर या फिर इसको आप ECU भी बोल सकते हैं। अब इसमें एक hydraulic modulator होता है, देखिए ब्लू कलर में आपको दिख पा रहा होगा, यह एक hydraulic modulator है जिसमें कि एक इलेक्ट्रॉनिक pump लगा हुआ रहता है। देखिए यह जो है यह एक इलेक्ट्रॉनिक pump है, साथ ही साथ इसमें एक हाई प्रेशर accumulator जो कि आपको यहाँ पर दिख पा रहा होगा स्क्रीन पर, इसके साथ साथ आपको एक valve असेंबली देखने को मिलेगा इस मॉड्यूलेटर में। अब pump के साथ ब्रेक का master cylinder को कनेक्ट कर दिया जाता है, जैसा कि आपको स्क्रीन पर दिख पा रहा होगा कि अब valve असेंबली से हर व्हील में एक मेन लाइन और एक रिटर्न लाइन ले जाया जाता है। valve असेंबली और pump दोनों को ECU ही कंट्रोल करता है। valve को खोलना है, कब बल्ब को बंद करना है, कब ओपन करना है, कब क्लोज करना है, यह सब कंट्रोल ECU के पास ही होता है। master cylinder जो है वो ब्रेक पेडल के साथ कनेक्ट किया हुआ रहता है, जैसा कि आपको स्क्रीन पर दिख पा रहा होगा। साथ ही साथ ब्रेक लाइट को भी ECU के साथ कनेक्ट कर दिया जाता है। PS के वर्किंग को भी देख लेते हैं। जब भी ब्रेक पेडल प्रेस किया जाता है तब ब्रेक लाइट की मदद से ECM को पता चलता है कि ब्रेक अप्लाई किया गया है। ECM brake पर लगे सेंसर से पता लगाता है कि व्हीकल कितनी स्पीड पर जा रहा है। ब्रेक अप्लाई करने पर master cylinder से ऑयल मॉड्यूलेटर में जाता है, जहां पर ECM के सिग्नल पर high pressure oil pump pressurised करके accumulator में स्टोर कर देता है। अब स्पीड सेंसर के डेटा के मदद से ECM solenoid valve को ओपन करता है, जिससे कि सारे व्हील में प्रेशराइज्ड ऑयल जाता है और व्हील पर ब्रेक लग जाता है। जैसे ही व्हील लॉक होना शुरू होता है, ECM supply bulb को बंद कर कर अब रिलीफ बल्ब को ऑन करता है, जिससे कि ऑयल का प्रेशर जो है वो रिलीज हो जाता है और ब्रेक भी रिलीज हो जाता है, जिससे कि आपका जो है ये ऑन ऑफ का मैकेनिज्म जो है ये ABS में चलते रहता है।
हमने आपको ABS का Construction, उसके वर्किंग, उसके Meaning, उसके Necessity के बारे में पूरी जानकारी देने का प्रयास किया।
उम्मीद है आप ABS के बारे में समझ गए होंगे, Anti Lock Braking System कितना ज़रूरी है एक फोर व्हीलर के लिए, एक टू व्हीलर के लिए। एग्जाम्पल के साथ मैंने आपको बताने का प्रयास किया। तो चलिए मिलते हैं अपने अगले वीडियो में। इसी तरह के इंफॉर्मेटिव वीडियोस के साथ मैं आपके साथ हमेशा आता रहूँ। आगे जितने भी तरह के braking system है जैसे कि C B S, E B D, B A, disc braking system, drum braking system, सारी तरह के braking system के बारे में मैं आपके साथ आगे अपने आने वाले वीडियो में बात करूंगा। चलिए, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। इसी तरह के वीडियोस के साथ मैं आपके साथ हमेशा जुड़ता रहूंगा। मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय भारत।